ऑक्यूरेंस ऑफ कार्बन अगर हम अपने इन्वायरमेंट में कार्बन की ऑक्यूरेंस की बात करें कि कार्बन हमारे इन्वायरमेंट में हमें किस किस फॉर्म में मिलता है। फर्स्ट चीज़, या तो हमारे इन्वायरमेंट में हमें कार्बन फ्री स्टेट में मिल सकता है विच मीन्स कार्बन किसी से कंबाइन ना हो सिंपल एज अ एलिमेंट के फॉर्म में। दूसरा, हमें कार्बन किसी और एलिमेंट से कंबाइंड फॉर्म में मिल सकता है, जिसे हम कहते हैं कंबाइंड स्टेट। अगर हम कार्बन के फ्री स्टेट की बात करें तो कार्बन के फ्री स्टेट, जो मेन जो दो फ्री स्टेट हैं जिस फॉर्म में कार्बन हमें मिलता है वो होते हैं डायमंड और ग्रेफाइट। और कार्बन का एक और फॉर्म है जो रिसेंटली ही डिस्कवर हुआ है, that is bulk minister fullerenes. Free state means कि कार्बन किसी और एलिमेंट से कंबाइन होकर कुछ नया ना फॉर्म करे। और कंबाइंड स्टेट की अगर बात करें तो कंबाइंड स्टेट में कार्बन बहुत सारे अलग-अलग तरीके के एलिमेंट से कंबाइन होकर और नई चीज़ें फॉर्म करता है, और इस स्टेट में भी हमें कार्बन हमारे इन्वायरमेंट में मिलता है। अगर फ्री स्टेट और कंबाइंड स्टेट की बात करें तो दोनों में से सबसे ज़्यादा हमें कार्बन हमारे इन्वायरमेंट में कंबाइंड स्टेट में ही मिलता है। फ्री स्टेट में तो कार्बन हमें बहुत कम परसेंटेज में हमारे इन्वायरमेंट में मिलता है। अगर हम कंबाइंड स्टेट की बात करें तो कंबाइंड स्टेट में कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में मिल सकता है, कार्बोनेट्स के फॉर्म में मिलता है, fossil fuels like coal, petroleum, natural gas इनके फॉर्म में मिलता है, organic compounds like carbohydrate, fats, proteins इनके फॉर्म में भी मिलता है। एंड लास्ट कार्बन हमें वुड, कॉटन, वुल और बहुत सारी एक्स्ट्रा या ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस के फॉर्म में हमारे इन्वायरमेंट में मिलता है।